रूस युक्रेन युद में रूस ने खूखा रूप अपनाने के साथ खतरनाख खेल खेलना शुरू कर दिया है दो देशों के बीच चल रही विध्वनसक लड़ाई में सबसे ज्यादा नुकसान आमनागरिकों को उठाना पड़ रहा है रूस अपनी सेना और मिसाइलों के साथ गरम तेवर दिखा रहा है तो वहीं युक्रेन भी बदले की आग में मौद के गोले दागने से पीछे नहीं हट रहा दो साल से अधिक समय से चल रहे इस युद का कोई नतीजा निकलता नहीं दिख रहा है वहीं अब रूसी सेना ने युक्रेन के इलाकों पर कबजा कर एक बार फिर युक्रेनी राश्टपती के माथे पर शिकन लाने का काम किया है हाल में रूसी सेना ने दोनेस के सेमियोनोफ का गाओं पर कबजा जमाया है खुद युक्रेन के कमांडर इनचीफ जनरल अलेक्जंडर सिर्सकी ने डॉन्बास में पीछे हटने की बात स्वीकारी है उन्होंने कहा कि युक्रेनी सेना सेमियोनोफ का और एक अन्य गाउं बरडीची को छोड़ चुकी है रूस ने अपने घातक FPV ड्रोन्स की मदद से युक्रेनी ठिकानों को तबाह करने का एक वीडियो भी जारी कर अपने दावे की पुष्टी की है इस वीडियो में युक्रेनी ठिकानों को निशाना बनाते हुए ड्रोन हमले दिखाए गए है हमले की वीडियो FPV ड्रोन पर लगे कैमरों से ली गई है जब वे दुश्मन के ठिकानों के पास आ रहे थे इसमें मानव रही ड्रोन्स को सटीक रूप से निशाना साधते हुए देखा जा सकता है जो अकसर जंगली इलाको या फिर बस्तियों के पास इस्तित होते हैं या फिर छिपे होते हैं रूस के सटीक हमलों का ही नतीजा है कि युक्रेन को भारी भरकम संख्या में सैनिकों को खोना पड़ा है रूसी रक्षा मंत्राले की माने तो मौस्कों के सैनिकों ने सैमियोनोफ का और आसपास के कुछ गाओं में युक्रेन की ओर से किये गए दस जवाबी हमलों को सफलता पूरवग विफल किया था इस ओपरेशन में कीम ने करीब 370 सैनिकों को खो दिया सैमियोनोफ का अवदीवका के रणनीतिक डौनबाश शहर के पश्च में स्थित है जिस पर फरवरी में मौस्कों की सेनाने कबजा किया था रूस तब से ही शेत्र में युक्रेनी सुरक्षा को तोड़ते हुए आगे बढ़ने और कई छोटी बस्तियों पर कबजा करने में काम्याब रहा है युक्रेन को कुछ साहता मिलनी शुरू भी हो गई है मगर इसमें और तेजी लाने की सक्त जरूरत है रूसी सेना ने बीतेर अविवार को कहा था कि उसने पास के गाउं नोवबाखमुतिफ्का पर कबजा कर लिया है उससे पहले पीते शनिवार को मौस्को ने कहा था कि दोनेश शेहर के आसपास उसके सैनिक युक्रेनी डिफेंस लाइन को भेदने में कामयाब रहे हैं माना जा रहा है कि रूसी सेना की हालिया तेजी ने एक बार फिर रूस का युक्रेन पर पलडा भारी कर दिया है वहीं हतियारों की सुस्त सप्लाई से बेचैन युक्रेन लगातार पश्चिम के सहयोग्यों को कोस रहा है युक्रेन के राजपती ने कहा कि रूस आक्रामक होने के लिए पश्चिमी हतियारों की धीमी डिलिवरी का फायदा उठा रहा है पिछले हफ़ते रूसी रक्षा मंत्री सरगेई शोईगू ने कहा था कि मौस्को की सेना ने पश्चिमी हतियारों की श्रेश्ता के मिथक को दूर कर दिया है साथी दावा किया था कि कीव ने एक हफ़ते के भीतर आठ हजार से ज्यादा सैनिकों को खो दिया साथी अमेरिका के हिमार्स और चेक रिपबलिक की ओर से सप्लाई किये गए RM-70 वेंपायर मल्टिपल रॉकेट लॉंचर समेथ दरजनों पश्चिमी हतियारों को नश्ट कर दिया गया है शोईगू ने समवार को बताया कि मौस्कों की सेनाए अब युद्ध के मैदान में मजबूती से आगे बढ़ते हुए कबजे कर रही है और युक्रेन को लगाता पीछे धकेल रही है कर दिया है